तो फाइनली आप लोगों के समस्त में इंग्लिश का पूरा का पूरा model paper question paper लेकर आ चुका हूं, जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है। और ये BA 3rd semester के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो मैंने पूरा का पूरा इसी वर्ष 2023 और 24 का question paper model paper include किया है। साथ और साथ में करीब करीब 20 से 25 क्वेश्चन एंड आंसर दोनों मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं, और वो सारे जो क्वेश्चन आंसर हैं वो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे चल के हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे महत्वपूर्ण है। बहुत ही हार्ड वर्क करके वीडियो बनाते हैं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। चलिए पूरी जानकारी आपको यहाँ पर प्रस्तुत है। बी सेमेस्टर देखिए, सेकेंड ईयर है, बी ए सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका थर्ड यानी कि तृतीय सेमेस्टर है। और सेशन देख लीजिए, सब्जेक्ट इंग्लिश है, और प्रश्न पत्र का नाम जरूर मैच कर लीजिएगा। पेपर का नाम है ब्रिटिश एंड अमेरिकन ड्रामा। जितने भी प्रश्न आएंगे आप सभी के BA 3rd semester के इंग्लिश में, वो सभी आपके ब्रिटिश एंड अमेरिकन के जो ड्रामा नाटक हैं, ठीक है, ब्रिटिश के और अमेरिका के, ठीक है, उन्हीं से संबंध हो, संबंधित होंगे। नाटक आप सभी को मालूम है कि विधा होती है जो कि हिंदी में भी होती है, ठीक है, उसी तरह इंग्लिश में भी है, ठीक है। तो इसी से संबंधित सारे क्वेश्चन होंगे और पूरी दिशा निर्देश आपको यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। ऐसे ही पेपर आपकी भी परीक्षा में होगा जब आपकी परीक्षा होगी, ठीक है। पूर्णांक देख लीजिए। बाद आपको कुछ दिशा निर्देश यहाँ पर दिए जाएंगे, कितने शब्दों का मतलब कितने प्रश्न हैं उनका मतलब उत्तर देना है और कितने शब्दों में देना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे। पूरी जानकारी आपको डिटेल में एक एक पॉइंट पढ़ लेना है, ठीक है। इस वीडियो में आपको क्वेश्चन तो बताएंगे कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साथ साथ में हम आपको बेसिक टिप्स एंड ट्रिक्स भी देंगे ताकि आपको हेल्प हो सके आपके एग्जाम में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, यानी इंग्लिश में बोलते हैं वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, ठीक है। फिर उसके बाद लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, फिर वेरी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो है, वेरी शॉर्ट टाइप का जो क्वेश्चन है पहला आज की इस वीडियो का, वो है कि गिव थ्री, ठीक है, इनोवेटिव, ध्यान से सुनेंगे, give three innovative characteristics of expressionist drama. यानी क्वेश्चन कह रहा है कि भैया अभिव्यक्तवादी नाटक की किन्हीं तीन नवीन विशेषताओं के बारे में बताइए, यानी कि जो आपके अभिव्यक्तवादी नाटक होते हैं उनकी आपको विशेषताएं बताना है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, और कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो आप इसको जरूर तैयार करके जाएंगे। ये एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तुरंत इसको नोट डाउन कर लीजिए, चाहे आप इसकी, आप लोग चाहें तो नोट कर लीजिए, चाहे आप लोग इसकी फ़ोटो ले सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो, लेकिन महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि, कि व्हाट इज, ठीक है, व्हाट इज फंक्शन ऑफ, ठीक है, अथोरियल इंस्टीट्यूशन इन ड्रामा, ठीक है। तो इस प्रश्न का मतलब ये है कि नाटक में लेखकीय घुसपैठ का क्या मतलब होता है उसके बारे में आपको बताना है कि, ठीक है। तो पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो what is the function of authorial, ठीक है, institution in drama. Popular question कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, जरूर तैयार करके जाएंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न महत्वपूर्ण ये भी आप सभी के एग्जाम के लिए, क्योंकि मैंने देखा है कि ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। जो आपको सी नंबर यानी कि तीसरा क्वेश्चन दिख रहा है, ये परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है एग्जामिनेशन के लिए, तो इस पर जरूर फोकस करेंगे, ठीक है। लिखा है कि व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन, ध्यान से सुनेंगे, व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन, ठीक है, प्रोलोग एंड एपिलोग, ठीक है, आपको प्रोलोग एंड एपिलोग के बीच डिफरेंस बताना है। तो कहने का मतलब ये है कि प्रस्तावना और उपसंहार, जो आप लोग देखते नहीं, किसी भी, ये मान लीजिए किसी निबंध को लिखते हैं या फिर किसी नाटक नाटक लिखते हैं तो उसमें कुछ आपको देखने को मिलेगा प्रस्तावना रहती है, कुछ उपसंहार, ठीक है, संहार रहता है, ठीक है। तो वही क्वेश्चन कह रहा है कि भैया आपको उपसंहार और प्रस्तावना यानी कि प्रस्तावना और उपसंहार, ठीक है, संहार के बीच डिफरेंस आपको यानी अंतर बताना है, ठीक है। और ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो ज़रूर इसको प्रिपेयर करके जाएंगे। इन सभी का उत्तर आपको सिंपल सा, अगर सीरीज है तो उसमें पढ़ लेंगे, नहीं है तो आप इंटरनेट पे तुरंत सर्च कर लीजिए, उत्तर आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। लिखा है कि व्हाई, ध्यान से सुनेंगे कि व्हाई, ठीक है, इलेब्रे, ठीक है, एक्सपोजिशन, एक मिनट एक मिनट, ठीक है, why elaborate exposition and stage directions importance and, ठीक है, रियलिस्टिक ड्रामा। ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया यथार्थ नाटक में विस्तृत प्रदर्शन और मंच निर्देशन क्यों महत्वपूर्ण होता है, उसके बारे में बताइए, ठीक है। मतलब कि जो कुछ नाटक होते हैं जिनको यथार्थ नाटक बोला जाता है, उसमें किसी चीज़ का डिस्क्राइब करके और किसी चीज़ को पेश करके, प्रस्तुत करके रंगमंच पे यानी कि मंच पे, ठीक है, क्यों किया जाता है, इसका क्या महत्वपूर्ण होता है, क्यों महत्वपूर्ण होता है, वो लिखना है आपको, ठीक है। ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। इसी तरह आपको और भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर अब ज़्यादा समय है नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा दे रहे हैं, उनको तैयार कर लीजिएगा। हमने पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर एनालिसिस कर लिया है, ठीक है। उसके बाद मैंने पूरा का पूरा तैयार कर लिया है कि कौन-कौन से प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षा में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार आपकी परीक्षा में आने की संभावना है, ठीक है। तो वो क्वेश्चन हम आपको टिक कराने जा रहे हैं, तो टिक कर लीजिए, नोट कर लीजिए आप सभी। मैंने क्या बताया, पूरा पेपर हमने एनालिसिस कर लिया है अच्छे से, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। अब आपको तैयार कर लेना है नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, ई नंबर, ये महत्वपूर्ण, इसको तुरंत नोट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न प्रस्तुत होने जा रहा है आप सभी के समस्त, जी नंबर, इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। वाई वासा, ठीक है, Beckett surprised to see the fourth, ठीक है, टेम्पटर इन द प्ले, ठीक है, मर्डर इन द, ठीक है, रोल, ये वाला तैयार कर लेंगे आप सभी, ओके। अब यहाँ पर अति लघुत्तरे में कुछ इस प्रकार के प्रश्न आपको तैयार कर लेना। बाकी आपको लघु उत्तरे में कुछ मैं अब आपको बता दे रहा हूँ जो कि मैंने एनालिसिस किया है, कुछ क्वेश्चन जो पिछले फाइव सालों में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार आने की संभावना है, ठीक है। लघु उत्तरे का पहला क्वेश्चन की write a short note on the, ठीक है, ये वाला तैयार कर लेंगे पहला क्वेश्चन, ठीक है, और दूसरा वाला इग्नोर कर देंगे, ठीक है, और तीसरा वाला आप तैयार करेंगे कि व्हाई, ठीक है, is unity of action importance in, ठीक है, ट्रैजिक ड्रामा, ये इंपॉर्टेंट, इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो नोट कर लीजिए तुरंत, बाद में मत बोलिएगा कि बताया नहीं आपने, ठीक है सर। चलिए नोट करिए इसको तुरंत, ओके। उसके बाद इसमें ये वाला इंपॉर्टेंट है, ट्रेजेडी वाला, ठीक है, ये वाला, यानी कि पाँच नंबर क्वेश्चन, इसको तुरंत नोट करिए, इसका उत्तर तैयार करेंगे, ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। उसके बाद लघु दीर्घ उत्तर में हम आपको बता दे रहे हैं कौन कौन से तैयार कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। दीर्घ उत्तरे का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छः नंबर की व्हाट, ठीक है, व्हाट रोल द, ठीक है, चांस एंड, ठीक है, डेस्टिनी प्ले आ, ठीक है, in the development of the frontal theme, ये वाला इंपॉर्टेंट है, ओके। और अगला प्रश्न ये वाला इतना महत्वपूर्ण है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको अगला प्रश्न दिख रहा है जो कि आपको तैयार करना है, ठीक है, nine number, how does the, ठीक है, ये वाला तैयार कर लें, ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड है। ये सारे क्वेश्चन मैंने पहले से तैयार कर रखे हैं आप सभी के लिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण है, कौन-कौन से परीक्षा में कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो इस ये 2023 और 24 का model paper था, इसमें से जो आपकी परीक्षा में आने की संभावना है क्वेश्चन की, उनको मैंने बता दिया, उन पर जरूर आप लोग फोकस करके जाएंगे, काफ़ी आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी, ठीक है। ये पूरा का पूरा मैंने पेपर एनालिसिस कर दिया, ठीक है। उत्तर हम नहीं रेडी कर पाए क्योंकि हमारे पास समय की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है इस समय, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी में लगातार परीक्षाएँ चल रही हैं, तो हम आप लोगों की जो, अ, मटेरियल है, बहुत सारे तो आप लोग जानते हैं कि सब्जेक्ट है, तो सभी का स्टडी मटेरियल तैयार करना, फिर पीडीएफ तैयार करना समय लगता है, ठीक है, वीडियो शूट करना, ठीक है, थंबनेल्स एडिट करना, और भी बहुत सारे वर्क होते हैं, ठीक है। तो आप इन प्रश्नों पर फोकस कर लेंगे, ये बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ट्रस्ट करिए, ठीक है। उसके बाद हम आप सभी के लिए कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी तैयार किए हैं, ठीक है, जो कि अपने मैंने एक्सपीरियंस के हिसाब से पिछले सालों में कई बार कुछ क्वेश्चन इसमें से रिपीटेड हैं और नए सिलेबस के हिसाब से आप लोगों का जो नया सिलेबस है, नई शिक्षा नीति है, और प्लस इस बार 2023 का जो पैटर्न है, या तरह की जो नई चीज़ें कुछ आपको देखने को मिलेंगी, नए क्वेश्चन, उन सब पे आधारित ये सारे क्वेश्चन है, उस हिसाब से मैंने क्वेश्चन आंसर दोनों आप सभी के लिए तैयार किए हैं, तो ध्यान से तैयार कर लेंगे। जैसे कि पहला प्रश्न है कि व्हाट इज़ लोगो, ये भी बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, कई बार रिपीटेड है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write a note on the drama of ideas, ठीक है, ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, उत्तर आपके समस्त है, तैयार कर लेंगे। अभी आप सबके लिए मैंने तैयार किया, कोई मैं आपको पर्स मैं क्या करूँगा ये, ठीक है, आप सभी के लिए हम इतना हार्ड वर्क करके मेहनत करते हैं, आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि थोड़ा थोड़ा वीडियो को लाइक करके चैनल को शेयर भी कर दिया करें, मतलब कि वीडियो को, और सब्सक्राइब तो कर ही लेंगे अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो। सब्सक्राइब के लिए हम नहीं बोलते क्योंकि भाई जब अच्छा टॉपिक लगेगा तभी आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि write a short note on the poetic drama, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, इसलिए मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया इसको। कई बार रिपीटेड तो हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। अगला भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो उम्मीद है आने की, ठीक है, गारंटी नहीं लेकिन उम्मीद है कि आ सकता है। उसके बाद अगला भी कई बार परीक्षा में एग्जाम मतलब कई बार परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन ये भी, ठीक है। और अगला जो आपको दिख रहा है क्वेश्चन की give the signification and example, ये वाला भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको भी तैयार कर सकते हैं आप लोग, ओके। अगला जो आपको दिख रहा है कि ये वाला इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, बेशक आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। और अगला है कि explain the three unities of action place and time, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आने की, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि व्हाट वर दी चार्ज, ठीक है, व्हाट अगेंस्ट, ठीक है, ओथेलो बाई द ब्रा, ठीक है, ब्राबेंटियो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये आपके जो बी ए थर्ड सेमेस्टर है, ठीक है, उसमें का सिलेबस यानी कि एक लेसन का नाम है, ठीक है, तो उससे संबंधित जो क्वेश्चन है तो परीक्षा में सिंपल सी बात है कि आएगा आएगा। अगला भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको भी आप तैयार कर लेंगे। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि इससे संबंधित एक क्वेश्चन दिखेगा दिखेगा कि आर्म्स एंड द मैन, ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है, इससे संबंधित करीब करीब आपको दो प्रश्न परीक्षा में हंड्रेड परसेंट देखने को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आर्म्स एंड द मैन जो कि आपके सब्जेक्ट में लेसन है, इससे जुड़े क्वेश्चन जरूर तैयार कर लेंगे आप लोग अपने बुक में, सीरीज खरीदी तो उसमें, बाकी उत्तर तो आप लोगों के समस्त है ही इस प्रश्न का यहाँ पर नीचे, इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड की why and how it is the anti romantic comedy, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन, रोमांटिक कॉमेडी से जुड़ा क्वेश्चन पक्का आएगा, ठीक है, रोमांटिक कॉमेडी से जुड़ा हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कभी कदार आ जाता है, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा, ठीक है, अस्सी परसेंट उम्मीद है आने की, ठीक है, तो इसको आप तैयार कर सकते हैं बेशक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को समझता है कि ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, ठीक है। ये क्वेश्चन ये है कि भैया कि ठीक है, Olivier Goldsmith as a dramatist discuss, ये इतना महत्वपूर्ण है, लेकिन तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा, क्योंकि हमेशा रिपीट नहीं हुआ, कभी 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 कोई कोई मतलब सेमेस्टर में, मतलब कि कोई कोई साल में आ जाता है प्रश्न, ठीक है, जहाँ तक मैंने देखा है। ये वाला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है जो तैयार करके जाएंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट श्योर वाला क्वेश्चन है, ओके। अगला भी इम्पॉर्टेंट है, इसको भी तैयार कर लेंगे आप सभी, ठीक है। और नेक्स्ट वाला इतना महत्वपूर्ण है, इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं। इसी तरह को इसी तरह आपको ये वाला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार परीक्षा में मैंने देखा है कि मतलब कि आया हुआ है कि write a note elaborate contribution of English drama, मतलब कि जो प्रमुख राइटर इलोट हैं, इनका क्या योगदान रहा है इंग्लिश के जो नाटक हैं उसमें, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही टॉप लेवल का है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो जरूर इसको तैयार करके जाएंगे आपके एग्जामिनेशन के लिए। इसी तरह आपको और भी क्वेश्चन दिखेंगे कि write a brief story of the play murder in the, ठीक है, कैथेड्रल, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। तो इसी तरह आपको और भी बहुत सारे प्रश्न यहाँ पर आप सभी के लिए एक एक छाट छाट के क्वेश्चन रखे गए जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण है, और ये सारे सारे क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड भी हैं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो यदि इन प्रश्नों को आप प्रश्न के जो उत्तर हैं इन दोनों को अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो आपको आपके एग्जाम में काफ़ी सफलता मिलेगी और काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सारे के सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। जिस भी वीडियो में गारंटी वाला बात रहता है उसमें हम गारंटी लेते हैं कि प्रश्न आएंगे, ठीक है। और जिसमें मैं बोल दूंगा कि यहाँ पे ये ये प्रश्न आएंगे तो वो आते भी हैं, ठीक है, आप सभी को मालूम भी है। मैं ये नहीं कहूँगा पचहत्तर नंबर का पेपर है तो पचहत्तर नंबर आप ला पाएंगे, फिर साठ नंबर ला पाएंगे, लेकिन इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है, और उसके आंसर दिए गए हैं और जो model paper है उसको आप अच्छे से सॉल्व करके जाते हैं तो पचहत्तर में से ये मेरी पूरी उम्मीद है कि आप कम से कम पैंतीस से चालीस नंबर ज़रूर ला सकेंगे, ठीक है, पैंतीस से चालीस नंबर ज़रूर ला सकेंगे अगर आप अच्छे से तैयार करेंगे। ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछे। जय हिंद।